और ये तस्वीरें आपको हम इस वक्त दिखा रहे हैं ग्वालियर की जहां पर जियोतिरादित्य सिंधिया की माता जी का निधन हो गया और निधन के बाद अब उनकी अंतिम यात्रा इस वक्त निकाली जा रही है माधवी राजे सिंधिया अंतिम सफर पर हैं और पूरा सिंधिया परिवार इस वक्त गमगीन महाल यहां पर है और इस अंतिम यात्रा में शामिल है माधवी राजे सिंधिया जो की जिनके आयू 70 वर्ष बताई गई और बीते दिनों उनकी तपियत बिगडी थी और लगातार उनका इलाज चल रहा था एमस में उनका इलाज चल रहा था लेकिन उनका निधन हो गया और निधन के बाद सिंधिया परिवार में शोक व्यापत है जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं इसमें आपको नजर भी आ रहा होगा कि जियोतिरादित सिंधिया जो उनके बुत्र हैं इसके अलावा तमाम बीजेपी से जुड़े और अन्य दलों से जुड़े लोग जो हैं वे भी इस अंतिम यात्रा में शामिल हैं माधवी पास में अंतिम संसकार के लिए स्थान जो है वो चिनहित किया गया है वहीं पर चबूत्रा एक कर लिया गया है और वहीं पर ये अंतिम यात्रा पहुंचेगी देख सकते हैं बड़ी संख्या में जो लोग हैं क्योंकि राज परिवार में ये शोक हुआ है तो यहां पर पाने के लिए दर्शन करने के लिए माधवी राजे सिंधिया के दर्शन करने के लिए और ये लाइव तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं अंतिम सफर पर माधवी राजे सिंधिया जियोतिरादित्य सिंधिया की माता जी माधवराब सिंधिया की पत्नी जो की बीते दिनों उनका स्वास्त बिगड़ा और उसके बाद उनको फिर से अस्पताल में भरती कराया गया था जब चुनाव चल रहा था इसी दोरान उनकी तबियत बिगड़ी थी बीच में प्रचार छोड़ कर जियोतिरादित सिंधिया मां के पास पहुंचे भी थे और उनकी तबियत फिर भी जो है वो लगातार बिगड़ती चली गई और फिती दिनों उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया अब उनकी अंतिम यात्रा जो है वो निकाली जा रही है जिसमें बड़ी संख्या में लोग यहां पर पहुंचे हुए हैं माधवी राज सिंधिया को विदाई देने के लिए अंतिम बिदाई देने के लिए उन्हें नमन करने के लिए देख सकते हैं कई लोग जो है वे इस अंतिम यात्रा में पहुंचे हुए हैं राजनेतिक दल के तमाम दलों के लोग यहां पर पहुंचे हुए हैं इसके अलावा केंद्रिय मंत्री भी यहां पर न तो सिंधिया परिवार के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है क्योंकि माध्वी राजे सिंधिया अब उनके वीश नहीं है राज परिवार ये है और जाहिर से बात है कि वहाँ जो इस्थानिय लोग हैं वे नमन करने के लिए माध्वी राजे सिंधिया को नमन करने के लिए पहुँच रहे